लेकिन जो मैं दो शेयर्स के बारे में बात कर रहा हूं, अदानी पोर्ट्स और Just dial, उस पर बात करने के लिए Sandeep in house research team से मौजूद है। संदीप, एकदम से क्रैक है दोनों स्टॉक्स और दोनों स्टॉक्स वायदा कारोबार का हिस्सा हैं। जबरदस्त तरीके से टूटता हुआ नजर आया है आज Just dial. क्या अप्रोच है इस समय ट्रेडर्स की और ये इतना नेगेटिव सेंटीमेंट पैदा क्यों हो गया एकदम से?
देखिए, Just dial में रजत आपको याद हो तो हमने एक स्पेशल सीरीज रन करी थी जिसमें हमने don't Just dial नाम का उसके नाम दिया था और उसके बाद इनफैक्ट देखिए तो शेयर में काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिली थी। बायबैक का सपोर्ट जरूर इस प्राइस में देखने को मिला था, जिसकी वजह से अगर आप देखिए तीन सौ सतहत्तर के आसपास का जो लोएस्ट काउंटर ने बनाया था उसके बाद से आठ सौ रुपये तक की जो चाल इस काउंटर ने दिखाई थी। लेकिन अब भी जो कंसर्न्स हैं वो बरकरार है, जो कि हमने पहले भी हाईलाइट किए थे। क्यू थ्री के जब इस कंपनी के नंबर्स आए थे तो बेहद निराशाजनक रहे थे। औसतन अगर आप देखिए पिछली कुछ तिमाहियों में इनकी जो ग्रोथ रेट रही थी वो करीब पैंतीस फीसदी के आसपास की आय में तीस परसेंट के आसपास की ग्रोथ रही थी, लेकिन सोलह परसेंट के आसपास की बढ़त क्यू थ्री में देखने को मिली थी। और उस समय मैनेजमेंट ने ऐसा गाइड किया भी था कि अपना जो कारोबार है उसमें ये बदलाव कर रहे हैं, इंटरनेट से ये फोकस बदल के ऐप के ऊपर फोकस कर रहे हैं और वो कंसर्न्स कहीं ना कहीं अब ब्रोकिंग हाउसेस की रिपोर्ट्स में बिल्टअप हो भी रहे हैं। Bank of America Merrill Lynch ने इस काउंटर को आज डाउनग्रेड किया, जिसकी वजह से आज एक बड़ी गिरावट इस काउंटर में देखने को मिली है। अंडर परफॉर्म की रेटिंग उन्होंने दी है और क्यू फोर के नंबर्स में कहीं ना कहीं दबाव देखने को मिल सकता है, जैसा मैनेजमेंट ने पिछली बार जो क्यू थ्री के नंबर्स आए थे उस समय गाइड किया भी था। उन्होंने ऐसा कहा था कि विज्ञापन के ऊपर ये बड़ा खर्च करे, करीब सौ करोड़ रुपए के आसपास के खर्च देखने को मिलेंगे, जिसकी वजह से F Y seventeen as a whole में कहीं ना कहीं मार्जिन के ऊपर प्रेशर देखने को मिल सकता है। और जो मार्जिन में कोई सुधार की उम्मीद जो मैनेजमेंट ने जताई थी अपनी कमेंट्री में, उन्होंने कहा था कि एफ वाई एटीन से शुरू होगी वो, तो उस लिहाज से देखा जाए इस बार के नंबर्स जो है वो खराब देखने को मिल सकते हैं। और ऐसी ही कहीं ना कहीं जो एक कंसर्न है वो bank of America Merrill Lynch ने भी रेस करी, जिसकी वजह से उन्होंने इस कंपनी की जो रेटिंग है उसे डाउनग्रेड किया है, अंडर परफॉर्म की रेटिंग उन्होंने दी है। और पूरा जो एक रनअप इस काउंटर में देखने को मिला वो केवल बायबैक की सपोर्ट की वजह से देखने को मिला था। अब कहीं ना कहीं बायबैक पूरा हो चुका है और उसके बाद Bank of America Merrill Lynch ने डाउनग्रेड किया, उसके बाद से आप देखिए एक बड़ी गिरावट इस काउंटर में देखने को मिली है।
एक बार फिर से वो जो फ्यूचर वाली प्लेट थी वो देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। स्पॉट और फ्यूचर के बीच का डिफरेंस, जबरदस्त डिफरेंस क्रिएट हुआ है और इनफैक्ट Just dial ऐसे ही कामकाज करता है, बैकवर्डेशन में कामकाज करता है। स्पॉट का दाम फ्यूचर से ज्यादा रहता है, सेवन सेवेंटी एट स्पॉट और फ्यूचर सेवन थर्टी सेवन के लेवल पे कामकाज कर रहा है। एक छोटा सा रिएक्शन आपका चाहूंगा मैं कुणाल, जिनके पास आज के सत्र में जिन्होंने भी पोजीशंस बनाई हो, नेगेटिव ट्रेड किया हो Just dial पे, वो क्या करें sir?
Ji, I think ये स्टॉक की टेंडेंसी है कि ये बहुत शार्प रिएक्शंस देता है आइदर से आइदर डायरेक्शन में। अगर करेक्शन इतने शार्प होते तो रैलीज भी इतनी शार्प होती है। लास्ट चार से पांच हफ्तों में एक बहुत बड़ा you know up trend बना था स्टॉक में। चार सौ के आसपास से ये stock you know almost nine hundred के you know के, के लेवल को टच कर चुका था, तो वहां से करेक्शन you know phase बन रहा है। I think this the second week of correction for Just Dial. तो मुझे ऐसा लगता है कहीं ना कहीं कि I think अगर ये फॉलो थ्रू आने के चांसेस बहुत ज्यादा हो जाते हैं, because इसमें you know momentum you know काफी स्ट्रांग हो जाता है जिस भी साइड की डायरेक्शन पकड़े। तो ट्रेडर्स की अगर बात करें तो you know shorts initiate किया हो अगर Just dial में, तो मेरे अनुमान से I think seven twenty seven thirty का एक लक्ष्य बन सकता है आने वाले दो हफ्तों में।
स्पॉट के हिसाब से सेवन ट्वेंटी सेवन थर्टी, लेकिन ऑलरेडी फ्यूचर चालीस रुपए नीचे कामकाज कर रहा है। अदानी पोर्ट्स, इसमें क्या हुआ संदीप? आज ये तो नतीजों के बिल्कुल विपरीत एक तरीके से लग रहा है। In fact international broking house की रिपोर्ट भी पॉजिटिव थी।
बिल्कुल नंबर्स अनुमान से बेटर थे, आप किसी भी पैरामीटर पे देखिए, और उसके साथ साथ जो ब्रोकिंग रिपोर्ट थी वो भी काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव, लेकिन उसके बावजूद जो गिरावट आ रही है उसमें कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स आपके सामने रखना चाहता हूँ। इनकी जो रेवेन्यू है उसमें करीब सोलह परसेंट के आसपास की बढ़त देखने को मिली है। हमारा ऐसा अनुमान था कि तीन परसेंट के आसपास की गिरावट आई थी, अनुमान से बेटर नंबर देखने को मिले। लेकिन फैक्ट देखिए, क्यू फोर में जो बिक्री की बढ़त है F Y sixteen as a whole में अगर आप देखिए पूरा जो वित्त वर्ष एफ वाई सिक्सटीन है उसमें सबसे कम ग्रोथ देखने को मिली है। क्यू थ्री से पहले अगर आप पांच क्वार्टर्स में जो ग्रोथ देखें सबसे कम ग्रोथ इस क्वार्टर में देखने को मिली, तो कहीं ना कहीं रेवेन्यू ग्रोथ सोलह परसेंट के आसपास की हुई है, अनुमान से बेटर है। लेकिन जो ट्रैक रिकॉर्ड इस कंपनी ने पहले पोस्ट किया है, जो फंडामेंटल्स पहले दर्शाए हैं इस कंपनी ने, उस लिहाज से देखा जाए तो ग्रोथ रेट काफी कमजोर देखने को मिली है। एफ वाई सिक्सटीन में अगर आप देखिए जो आय में ग्रोथ हुई है वो छह सालों में सबसे कम है, यानी कि पिछले छह सालों में जो ग्रोथ रेट इस कंपनी ने पोस्ट करी है उसके मुकाबले काफी खराब प्रदर्शन इस बार देखने को मिला है। क्यू फोर के नंबर्स की जहां तक बात है तो हमारा ऐसा अनुमान था कि मार्जिन sixty five point two percent से घटकर sixty two point six percent पर आएंगे। नो डाउट मार्जिन में हमारे अनुमान से बेटर नंबर आए हैं, लेकिन मार्जिन श्रिंक हुए हैं, इसको भी कहीं ना कहीं स्ट्रीट ने फैक्टर इन किया। और उसके साथ साथ जो मुनाफे में हमारे अनुमान से बेटर नंबर आए हैं, पाँच सौ अस्सी करोड़ के मुकाबले नौ सौ चौदह करोड़ के नंबर जो आए हैं उसमें एक तो अन्य आय बढ़ी और साथ ही साथ एक फॉरेक्स गेन जो डेरिवेटिव गेन है उसका भी आंकड़ा है, जिसकी वजह से मुनाफे को कहीं ना कहीं सहारा देखने को मिला है। तो ये पांच ऐसे फैक्टर्स हैं जिसको स्ट्रीट ने शायद ज्यादा तवज्जो दी है, जिसकी वजह से इस काउंटर में गिरावट हुई। और इनफैक्ट एक सिटी की रिपोर्ट भी आई है, इसमें उन्होंने जो रेटिंग है उसे डाउनग्रेड करके न्यूट्रल किया है और जो टारगेट प्राइस है उसे भी कट किया है, टारगेट प्राइस घटाकर टू थर्टी नाइन रुपीज प्रति शेयर किया है। तो शायद इसी वजह से आज देखें शेयर में इतनी बड़ी गिरावट देखने को मिल रही है।
शुक्रिया दोनों स्टॉक्स पे एनालिसिस करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन कुणाल, इनफैक्ट एक महीने के निचले स्तर पे पहुंचा है। आ, मैं देख रहा था यहाँ पर नौ अप्रैल के आसपास का जो लो था उसको भी वॉयलेट करता हुआ नजर आया। अब जिनके पास स्टॉक्स है क्या वो इसी लेवल पे एग्जिट कर जाएं या फिर आपको लगता है कि एक रीबाउंड देखने को मिल सकता है? अप्रोच क्या रखें अदानी पोर्ट्स पे सर?
I think uh, मुझे ऐसा लग रहा है कि I think ये स्टॉक एक you know up trend शुरू करा था, एक अप ट्रेंड, तो आज का जो रिएक्शन है नाइन टेन परसेंट का, I think ये शायद अप ट्रेंड you know जो मेंटेन कर रहा था लास्ट दो महीने से, उसको शायद एक शॉर्ट टर्म डेंट हो जाएगा। बट मुझे ऐसा लगता है कहीं ना कहीं कि चार्ट पैटर्न इतने खराब नहीं हुए, तो अगर जिन्होंने जिन, जिन्होंने भी you know stock में इन्वेस्ट किया हो या you know खरीदारी की हो तो I think you know hold कर सकते हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कहीं ना कहीं कि चार्ट एक बार स्टेबलाइज हो जाए तो शायद एक अप ट्रेंड you know आने वाले कुछ एक महीनों में वापस से शुरू हो सकता है स्टॉक में।
चलिए कुछ स्टॉक्स और डिस्कस करते हैं। एक तो ये बताएं जी एन एफ सी पे क्या किया जाए, गुजरात नर्मदा वैली फर्टिलाइजर पे अच्छा मोमेंटम इस गिरते बाजार पे स्टॉक पे देखने को मिल रहा है और दिन के उच्चतम स्तर पे पहुंच गया। एक सौ सत्रह के लेवल पे क्या करेंगे आप?
जी हाँ, I think बहुत बढ़िया स्टॉक है you know in terms of trend. Last चार से पांच महीने I think बहुत ब्यूटीफुल थे स्टॉक्स के लिए, ऑलमोस्ट डबल हो चुका है स्टॉक लास्ट इन चार महीने में। बट अगर हम लॉन्गर टर्म चार्ट की बात करें तो you know, अभी भी वो ब्रेकआउट you know हो चुका है स्विंग चार्ट पे भी, मंथली चार्ट्स पे। uh, मेरे अनुमान से I think इसको डेफिनेटली Buy करना चाहिए, बट एक करेक्शंस के लिए वेट कीजिए। I think you know last चार महीने बहुत ही you know strong रहे स्टॉक के लिए, तो अगर you know hundred and five hundred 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 five की रेंज में मिले तो I think ये बहुत बढ़िया you know stock बन सकता है इन्वेस्ट करने के लिए। uh, मेरे अनुमान से I think आने वाले कुछ एक महीनों में इस, इसका टारगेट वन फोर्टी वन फिफ्टी तक भी बन सकता है।
नीलकमल लगातार दो ट्रेडिंग सेशन में पॉजिटिव है ये स्टॉक, आपकी अप्रोच क्या है सर? ये जो एक रिबाउंड मिला निचले स्तर से खरीदारी है दो दिनों में, क्या सस्टेनेबल लगती है आपको?
जी हाँ, I think you know stock you know की टेंडेंसी है कि टू हंड्रेड ई एम करके वापस एक बाउंस करता है। Last I think one one half year में एक कंसिस्टेंट पैटर्न हमने नीलकमल में देखा है। स्टॉक ने अपने लॉन्गर टर्म को भी मेंटेन, अगर हम लॉन्गर टर्म।
चलिए, लगता है यहाँ पर ऑडियो प्रॉब्लम हुई है, लेकिन नीलकमल फिलहाल दो परसेंट की तेजी के साथ कामकाज कर रहा है।